Hello friends, welcome to my YouTube channel Sanskrit classes with doctor Susheela. आज हम sandhi के बारे में पढ़ेंगे, जो आपके सभी प्रकार के कंपटीशन एग्जाम में ये टॉपिक ज़रूर आता है। और मैं आपको sandhi हर एक नियम के साथ अच्छे से समझाऊंगी ताकि आप इसको कभी भी ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों के मेल को sandhi कहते हैं, यानी जब दो या दो से अधिक वर्णों का मेल होता है तब sandhi होती है। sandhi में दो पद होते हैं, एक पूर्व पद और दूसरा उत्तर पद। जैसे परम जमा आत्मा, परम क्या हो गया हमारा? पूर्व पद, आत्मा क्या है? उत्तर पद। तो जब पूर्व पद और उत्तर पद दोनों में sandhi होती है तब उसका एक संपूर्ण शब्द बनता है परमात्मा। अब है हमारा sandhi के प्रकार, यानी sandhi के भेद। sandhi के तीन भेद होते हैं। सबसे पहला है हमारा swar sandhi, दूसरा vyanjan sandhi और तीसरा है visarg sandhi. सबसे पहला हमारा swar sandhi किसे कहते हैं? जब दो स्वरों के परस्पर मेल को swar sandhi कहते हैं। जब जमा से पहले और जमा के बाद, यानी कि पूर्व पद का अंतिम अक्षर और उत्तर पद का पहला अक्षर दोनों स्वर हों तब उसे हम swar sandhi कहते हैं। जब पूर्व पद का अंतिम स्वर और उत्तर पद का पहला प्रथम स्वर का परस्पर मेल होता है तब उसे हम swar sandhi कहते हैं। जैसे विद्या जमा आलय, विद्यालय। यहाँ पर क्या है, आप देखो विद्या के अंदर आ की साउंड आ रही है और आलय में आ की, दोनों तरफ दोनों स्वर हैं, आ प्लस आ, तो क्या बनेगा? बड़ा आ, विद्यालय। फिर है मुनि जमा ईश, इधर भी आप देखेंगे मुनि में छोटी ई है और इधर बड़ी ई, दोनों स्वर हैं तो क्या बनेगी? बड़ी ई। मुनि प्लस ईश मुनीश। फिर है हमारा swar sandhi के swar sandhi के भेद, कि swar sandhi के कितने भेद हैं। swar sandhi के हमारे पांच भेद होते हैं। सबसे पहला है dirgh sandhi, दूसरा guun sandhi, तीसरा vridhi sandhi और नंबर चार है yann sandhi और पांचवी ayadi sandhi. तो हम सबसे पहले दीर्घ sandhi के बारे में पढ़ते हैं। दीर्घ sandhi का जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि बड़ी, जब एक स्वर के आगे उसी का सवर्ण आ जाए। सवर्ण का मतलब क्या है? जैसे ए के सामने आ या ए के साथ ए, उ के साथ उ, उ के साथ बड़ा उ, तो इस तरह से जब एक स्वर के आगे उसी का सवर्ण आए तो वह दीर्घ हो जाता है। जैसे जैसे हम देखेंगे कि ए के साथ बड़ा आ आ गया और ए के साथ छोटा ए आ गया, उ के साथ उ, उ के साथ बड़ा उ, छोटी के साथ छोटी ई, बड़ी के साथ बड़ी ई, आ के साथ आ, ए के साथ ए, ए के साथ बड़ी ए होगी तब भी, यानी कि जो जिस स्वर के साथ उसी का सवर्ण आएगा तो वह क्या बन जाएगा? दीर्घ sandhi बन जाएगा। जैसे देखो ए प्लस ए क्या बन गया? आ। ए के साथ आ जुड़ेगा तब भी आ, आ के साथ आ जुड़ेगा तब भी आ, तो ये क्या हो गया? दीर्घ बन गई है। फिर इसी तरह से ई प्लस ई, छोटी ई है दोनों, तो कौन सी बनी? बड़ी ई। एक छोटी ई है फिर बड़ी ई है, क्या बन गई? बड़ी ई। बड़ी ई के साथ बड़ी ई बनेगी तब भी क्या बनेगा? बड़ी ई। इसी तरह से छोटा ऊ प्लस छोटा ऊ क्या बनेगा? दीर्घ, बड़ा ऊ बन गया। छोटे ऊ के साथ बड़ा ऊ बनेगा फिर भी बड़ा ऊ हो गया। जब दोनों बड़े ऊ जुड़ेंगे तो फिर भी हमारा बड़ा ऊ होगा। यानी कि दीर्घ sandhi का यही उदाहरण है कि जब एक स्वर के साथ उसी का सवर्ण आएगा तो उसका वर्ण जो स्वर बनेगा वो क्या बनेगा? दीर्घ। जैसे री प्लस री, दोनों री छोटी हैं तो बड़ी री बन गई, एक छोटी री है दूसरी बड़ी री है फिर भी बड़ी री बनी, और दोनों बड़ी री हैं तो यहाँ पर बड़ी री बन गई। इसी तरह से छोटी ए है दोनों, बड़ी ए बनी, एक छोटी है एक बड़ी ए है तो बड़ी ए बनी, और यहाँ पर दोनों बड़ी ए हैं तो ए बन गई। ये बहुत सारे इस तरह से दीर्घ sandhi के उदाहरण हैं जो हमें दीर्घ sandhi का संकेत देते हैं। अब आइए आपको मैं थोड़े से उदाहरण के साथ समझाती हूँ आपको अच्छे से। इसमें देखो आप, जैसे परम जमा अर्थ, यहाँ पर ए प्लस ए है तो क्या बना? परमार्थ। हिम जमा अंशु हिमांशु, च जमा अपि चापी, मत जमा अनुसार मतानुसार, चरण जमा अरविंद चरणाविंद, कृष्ण जमा अवतार कृष्णावतार, राम जमा अवतार रामावतार। ये सारे क्या थे? ए प्लस ए होकर जिसका आ बन रहा था। अब क्या है? ए प्लस आ होकर, यानी कि जो पूर्व पद है उसमें यहाँ पर ए है और जमा के बाद आ है, उसमें सब में आ बन जाएगा। जैसे देखो, देव जमा अल्य देवालय, हिम जमा आलय हिमालय, प्राण जमा आयाम प्राणायाम, परम जमा आनंद परमानंद, पुस्तक जमा आलय पुस्तकालय, जीव जमा आलय जीवालय। फिर है आ के साथ जब ए आ जाएगा उसका क्या बन जाएगा? बड़ा आ। विद्या जमा अर्थी, आप देखें यहाँ पर आ है और जमा के बाद ए है सब में, तो क्या बन गया? आ बन गया। विद्या जमा अर्थी विद्यार्थी, तथा जमा अपि तथापि, शिक्षा जमा अर्थी शिक्षार्थी। फिर है दोनों तरफ आ है, जैसे विद्या इसमें आ की आवाज़ आ रही है और जमा के बाद आ है, तो यहाँ भी बड़ा आ बनेगा। विद्या जमा आलय विद्यालय, दया जमा आनंद दयानंद, वार्ता जमा आलाप वार्तालाप। अब आगे देखिए, जो ये है छोटी ई है दोनों तरफ, इधर भी ई है इधर भी छोटी है, तो क्या बनेगी? बड़ी ई बन जाएगी। अति जमा ईव अति, कवि जमा इंद्र कविंद्र, अभि जमा इष्ट अभीष्ट, रवि जमा इंद्र रविंद्र, गिरी जमा इंद्र गिरीन्द्र। फिर है एक तरफ छोटी ई है और उसके बाद जमा के बाद बड़ी ई है, तो क्या बनेगी? बड़ी ई। गिरी जमा ईश गिरीश, हरि जमा ईश है हरीश है, मुनि जमा ईश है मुनीश है, परी जमा इच्छा परीक्षा, प्रति जमा इच्छा प्रतीक्षा। और अब आगे देखिए आप, दोनों तरफ बड़ी ई है, नदी के साथ भी बड़ी ई की मात्रा है और इसमें भी, तो क्या बनेगी? बड़ी ई की मात्रा। अब इसमें देखो नदी जमा ईश है, क्या बन गया? नदी से है। रजनी जमा ईश है रजनी से है, मही जमा ईश है महीश है। इसी तरह से आप देखें यहाँ पर दोनों तरफ बड़ी ई है, इधर भी लक्ष्मी में बड़ी की मात्रा है, इधर भी बड़ी है, तो क्या बन जाएगा? बड़ी ई। लक्ष्मी जमा ईश्वर है लक्ष्मीश्वर है, सती जमा ईश है सतीश है, मही जमा इंद्र है महेंद्र है, योगी जमा इंद्र है योगिंद्र है। अब आप देखें इसमें ऊ है दोनों तरफ, इधर छोटा ऊ है उधर भी छोटा ऊ है, तो क्या बन जाएगा? बड़ा ऊ। सु जमा उक्ति सुक्ति, भानु जमा उदय है भानुदय है, लघु जमा उत्तर है लघुतर है, गुरु जमा उपदेश है गुरु उपदेश है, सिंधु जमा उर्मी सिंधुर्मी ही, लघु जमा उर्मी लघुर्मी ही। फिर है एक तरफ बड़ा ऊ है और दूसरी तरफ छोटा ऊ है, यहाँ भी हम देखेंगे बड़ा ऊ बन जाएगा। वधु जमा उत्सव है वधुत्सव है, भू जमा ऊर्जा भूर्जा, पितृ जमा ऋणम पितृणम, मातृ जमा ऋणम मातृणम, पितृ जमा सिद्धि पितृद्धि, मातृ जमा रिद्धि मातृ जमा रिद्धि मातृद्धि। तो ये थे हमारे स्वर sandhi के दीर्घ sandhi के प्रकार, यानी कि जो सबसे पहला भेद था हमारा दीर्घ sandhi, यहाँ पर ये पूरा हो जाता है। तो दोस्तों आपको कैसा लगा हमारा ये चैप्टर? आपको sandhi समझ में आ गई होगी। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियोज़ का अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो देखने का तुरंत मौका मिले। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ हम फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।